अजब तमाशा बनाया है जिंदगी ने हमें, हंसा हंसा के रुलाया है जिंदगी ने हमें। करीब आते ही अपने हुए पराए क्यों, चराग मेरी उम्मीदों के झिलमिलाए क्यों, जला जला के बुझाया है जिंदगी ने हमें, क्यों अपने हुए पराए।
फॉरेंसिक रिपोर्ट के मुताबिक मौके वारदात से मिली हुई बाकी चीज़ों का न तो इस कत्ल से कोई ताल्लुक है और न ही इनसे इस केस को कोई नई दिशा मिलती है।
मौका वारदात पर रस्सी का टुकड़ा छोड़ देता है, जबकि रस्सी का बंडल, क्लोरोफॉर्म और ग्लव्स अपने ही घर ले जाता है। क्यों?
अगर वेटर्स और सिक्योरिटी ने रोका ना होता तो न जाने शिम्पू क्या कर बैठता।
Your honour, ये पहली घटना नहीं थी जब शिम्पू ने मिस्टर सुनील सक्सेना को ऐसी धमकी दी हो। Your honour, अदालत के सामने तमाम सबूत और गवाह हम पेश कर चुके हैं। अब हमारी गुजारिश है कि अदालत इस मसले पर जल्द से जल्द फैसला सुनाए और मुलजिम को सख्त से सख्त सजा मिले।
लेकिन your honour,
यह अदालत अगली तारीख तक के लिए मुलतवी की जाती है।
कितना फर्क आ गया है पिछली सुनवाई से आज की सुनवाई तक।
हमने तो सपने में भी नहीं सोचा था कि हमारी खुशियों और उम्मीदों का सफर इतना छोटा होगा। बस एक सीढ़ी चढ़े और फिर गिर पड़े।
नक्शा ही बदल गया पूरे केस का।
हम ही लोग ज्यादा खुश हो गए थे और शायद इसीलिए भूल गए कि नैन्सी वापस भी आ सकती है। न जाने कहाँ से टपक पड़ी अचानक ये भी।
कैसे निकल गई वो मेरे कब्जे से, देखना पड़ेगा इसे भी।
अब जो होना था वो तो हो चुका।
अब हमें ये सोचना चाहिए कि हम क्या और कैसे कर सकते हैं। क्यों सबा?
सबा, श्रद्धा, मैं आती हूँ।
तुम कहाँ जा रही हो?
जाने का मन तो नहीं कर रहा है, लेकिन एक बहुत ज़रूरी काम आ गया है, इसलिए जाना पड़ेगा। Excuse me. Hello mister Sinha.
क्यों, क्या हुआ तुम्हारे दावों का?
मिस्टर सिन्हा, मेरी बात तो।
कुछ नहीं सुनना मुझे। आपको तो बहुत कॉन्फिडेंस था ना अपने ऊपर कि नैन्सी मेरे कब्जे से बाहर निकल ही नहीं सकती है। फिर कैसे अचानक वो एक्सप्रेस हाईवे पकड़ करके सीधा कोर्ट पहुंच गई, और वो भी उसी वक्त जब जनार्दन सक्सेना को उसकी ही जरूरत थी।
मिस्टर सिन्हा, खुद मेरी समझ में भी नहीं आ रहा है कि कि ये सब हुआ कैसे। नैन्सी का वहां से भाग पाना नामुमकिन था।
है? सारा प्लान चौपट हो गया। अरे इस तरह तो जनार्दन सक्सेना जीत जाएगा। मेरा बदला तो तब पूरा होगा जब जनार्दन सक्सेना हारेगा।
मिस्टर सिन्हा, मेरी परेशानी के बारे में भी तो सोचिए, सोचिए जरा। केस को तो जो कमजोर होना था वो तो हो ही चुका है। एक नई टेंशन ये है कि अगर पुलिस को इस बात का पता चल गया कि नैन्सी को किडनैप करके मैंने रखा था तो मेरे लिए एक और नई मुसीबत खड़ी हो जाएगी। इसके बारे में कभी सोचा है आपने?
अरे हाँ, मैंने तो इस बारे में सोचा ही नहीं।
मिस्टर सिन्हा, अगर ऐसी कोई बात हुई तो मुझे आप ही का भरोसा रहेगा। मैं आपसे मदद की उम्मीद तो कर सकती हूँ ना?
बिल्कुल बिल्कुल, आप परेशान ना होइए, मैं अभी से अपना कोई गणित लगाता हूँ, आपको अकेला नहीं छोड़ूंगा।
Thank you mister Sinha.
पापा देखिए, बेकार में हम लोग परेशान हो रहे थे, ऐन वक्त पर भगवान ने मदद कर दी हमारी।
भगवान का लाख लाख शुक्र है बेटा। वैसे किसी को कुछ भी लगे, कोई माने या ना माने, पर मेरे लिए नैन्सी की वापसी, वो भी उस वक्त जब सिर्फ वही कुछ कर सकती थी, एक चमत्कार से कम नहीं है बेटा।
बिल्कुल सर जी बिल्कुल, वरना आधा केस तो आज हम हार ही चुके होते। ऐन मौके पर आकर नैन्सी ने केस को मजबूत कर दिया। खत्री साहब बहुत खुश हैं।
सच बात तो यह है वकील साहब के मैं अंदर से पूरी तरह से टूट गया था। एक यकीन सा हो गया था कि अब ये केस हार गया। एक बात बताऊं आपको, मैंने मन ही मन सुनील से माफी भी मांगना शुरू कर दिया था कि बेटा तेरा बाप हार गया।
ऐसा मत कहिए पापा, हम ऐसे कैसे हार जाते? और वैसे भी हम तीनों की जिंदगी का सबसे बड़ा मकसद है ये, है ना भैया?
हम्म हाँ भाभी।
मेरा तो पहला ही मकसद है ये, ये पूरा हो जाए फिर तो।
क्यों वकील साहब, आप क्या कहते हैं?
अब तो कहने वाली कोई बात ही नहीं है सर जी। और खत्री साहब कहते हैं कि शिंपू को मिस्टर सुनील सक्सेना के कत्ल की सजा मिलकर ही रहेगी, और वो भी बहुत जल्द ही।
जितनी जल्दी शिंपू को सजा हो जाए उतनी जल्दी मेरी टेंशन भी खत्म। आगे बहुत काम है।
क्या बात है सबा, जब से तुम कोर्ट से आई हो कुछ बोल ही नहीं रही।
आज कोर्ट ने हर मुद्दा, हर सवाल खारिज कर दिया, सिर्फ और सिर्फ नैन्सी की अधूरी सच्चाई की वजह से, और सिर्फ उसी वजह से सिटी स्कैन के मुद्दे को कोई अहमियत नहीं दी कोर्ट ने।
अब हम और कर भी क्या सकते हैं जब हमारे पास इस बात को साबित करने के लिए ना ही कोई सबूत और ना ही कोई गवाह है।
सब किस्मत और वक्त का खेल है श्रद्धा। अब देखो ना, सुनील की झूठी रिपोर्ट बनाने वाला डॉक्टर अग्रवाल शहर छोड़कर चला गया। किसी भी हालत में उसकी गवाही तो मैं करवा ही लेती।
सोचो तो कितना निर्दयी था सुनील। जिस इंसान ने उसे पैरों पर खड़े होने के लिए पैरों तले जमीन दी, उसने उसी इंसान को बेईमान बताकर उसकी जिंदगी और दुनिया दोनों छीन ली। और उतने पे भी उसे संतोष नहीं हुआ तो मेरे मासूम बच्चे के पीछे पड़ गया। इतने षड्यंत्र रच डाले कि उसके मरने के बाद भी शिंपू उन षड्यंत्रों में फंसा हुआ है। भगवान उसकी आत्मा को कभी शांति नहीं देगा।
अब छोड़ो ना मम्मी, जो इंसान इस दुनिया में ही नहीं उसे कोसने का क्या फायदा।
मैं उसे कोस नहीं रही श्रद्धा, अफसोस कर रही हूँ कि उस नीच इंसान के लिए तेरे बापूजी ने अपना सब कुछ लुटा दिया। मुझे तो तरस आता उसके घर वालों के लिए जो उस पर विश्वास करते रहे, उसे हमेशा सच मानते रहे, और वो कमीना अपने घर वालों से झूठ पे झूठ बोलता रहा। खैर, ऊपर वाला हर कर्म का फल यही देता है और जरूर देता है।
माना मेरे पति ने कामयाबी पाने के लिए, अपने आप को बचाने और शिंपू को सजा दिलाने के लिए वो सिटी स्कैन की झूठी रिपोर्ट बनवा के गलत किया, मगर मगर उनकी गलती इतनी बड़ी तो नहीं थी कि उनकी जान ले ली जाए। मैं हर वो सबूत जो मेरे पति को झूठा साबित करे मिटा दूंगी। शिंपू, तुम्हें सजा दिलाने के लिए मुझे कुछ भी करना पड़े, कुछ भी करना पड़े, मेरे लिए वो जायज है।
चलो, तेरी एक टेंशन तो कम हो गई।
हाँ माँ, नैन्सी के वापस आते ही और उसकी गवाही से जनार्दन सक्सेना का केस पूरी तरह से मजबूत हो गया है।
हम्म,
और सुनील सक्सेना के कत्ल के इल्जाम में शिंपू को सजा होते ही मेरी दिन रात की चिंता खत्म
तू चिंता मत कर, तेरी ये परेशानी भी दूर हो जाएगी। वैसे कुछ पता चला नैन्सी अब तक थी कहाँ?
होगी। कहाँ? मैं तो शुरू से जानता था, मलिका ने किडनैप करके रखा होगा उसे, और क्या।
ये तो तुम कह रहे हो, उसने कुछ नहीं बताया।
वो क्या बताएगी, पुलिस पूछताछ कर रही है ना, सब पता चल जाएगा।
लेकिन
अरे तू फिक्र मत कर।
इंस्पेक्टर साहब, मैं आपको कितनी बार कहूं, मैंने पुलिस स्टेशन में जो कुछ भी आपको कहा वो सब कुछ सही है, कुछ भी गलत नहीं है उसमें। अब आपको मैं कैसे बताऊं, मुझे किडनैप नहीं किया गया था, किसी ने मेरा किडनैप नहीं किया था।
कहा था ना, कहा था ना मैंने कि एक पल के लिए भी नजर नहीं हटनी चाहिए उस पर से। इतना एहतियात बरतने के बावजूद भी हमारे चंगुल से निकल भागी वो। अरे लानत है तुम पर, लानत है तुम पर।
तुम लोगों को इस बात का एहसास भी है कि अब क्या हो सकता है? नैन्सी को तो हमारे ठिकाने का पता चल ही चुका है, अब उसके जरिए पुलिस भी पहुंच सकती है हम तक। अरे कमबख्तों, उस जगह से किसी भी तरह का सुराग नहीं मिलना चाहिए, वरना मैं तो फंसूंगी ही, लेकिन मेरे साथ साथ तुम लोग भी फंसोगे। समझे? समझे?
अरे समझना क्या है, मेरे दिमाग में भूसा भरा है क्या? देख नैन्सी, मुझे इस बात से बिल्कुल मतलब नहीं है कि पुलिस ने तुझसे क्या पूछा और तूने क्या कहा। मुझे सिर्फ यह बता दे कि मल्लिका ने तुझे किडनैप करके कहां रखा था।
ओहो सिकंदर, तुम क्यों नहीं मानते हो? मल्लिका ने मुझे किडनैप नहीं किया था।
अच्छा, तो फिर अचानक कहां गायब हो गई तू, बता।
अब दरअसल मेरी फैमिली में एक ट्रेजेडी हो गई थी, जिसके कारण मुझे अचानक जाना पड़ा।
अच्छा, तो फिर एक फोन तो कर सकती थी ना, या फिर तेरे मोबाइल के साथ भी ट्रेजेडी हो गई थी?
शायद जैसे ही मुझे पता चला कि मेरी बहन का एक्सीडेंट हो गया, मैं जैसे तैसे निकल पड़ी। मुझसे एक मिनट भी रुका नहीं गया और शायद इसी हड़बड़ाहट में मेरा मोबाइल घर पर रह गया और सारे कॉन्टैक्ट नंबर तो मेरे मोबाइल में ही थे, तो मैं कांटेक्ट भी करती तो कैसे करती, इसलिए मैं किसी के भी टच में नहीं रह पाई। और मेरी किस्मत, जैसे मैं वहां पहुंची मेरी बहन कोमा में जा चुकी थी। मैंने उसके होश में आने का बहुत दिनों तक इंतजार किया, पर आखिर मैं थक हार कर वापस आ गई। और जैसे ही मुझे पता चला कि शिम्पू और सुनील के केस की सुनवाई चल रही है, मैं सीधा कोर्ट में चली गई। बस।
और मैं तेरी बात पे यकीन भी नहीं करता, और इतना जबरदस्त इत्तेफाक तो मैं मान भी नहीं सकता।
ओहो स्वीटहार्ट, ऐसी कोई बात नहीं है। और भला कहो, अगर मल्लिका ने मुझे किडनैप किया भी होता तो मैं तुम्हें नहीं बताती अपने प्यार को? हाँ, तुम्हें नहीं बताती। और फिर मैं उसे क्यों बचाऊंगी जिसके चलते तुम्हारे दिल में जगह बनाने के लिए मुझे इतना वक्त लगा। तुम ही कहो, क्या मैं तुमसे झूठ बोलूंगी, वो भी उसके कारण?
तू सच कह रही है कि तुझे मल्लिका ने किडनैप नहीं किया था?
नहीं जान। और तुम ऐसे ही शक करते रहोगे या मुझे गले भी लगाओगे? हम्म।
लेकिन
ओफो,
हाँ सिन्हा साहब।
मल्लिका, नैन्सी ने पुलिस को अपना बयान दे दिया है।
क्या?
आपको पता है उसने क्या बयान दिया है?
अब, अब
उसने ये कहा कि उसे किसी ने किडनैप नहीं किया।
क्या?
Thank God.
मल्लिका, सच सच बताना, आपने सचमुच उसे किडनैप किया भी था या बस यूं ही?
मिस्टर सिन्हा, मुझे आपको इम्प्रेस थोड़ी ना करना था। ये किसी की जिंदगी का सवाल था मिस्टर सिन्हा, किसी के प्यार का।
तो फिर नैन्सी ने पुलिस को यह क्यों कहा कि उसे किसी ने किडनैप किया ही नहीं था?
यही मिस्टर सिन्हा, यही बात सोच सोचकर मैं भी उलझन में हूं कि आखिर उसके ऐसे बयां की वजह क्या हो सकती है।
लगता है कि आपकी कैद में रहकर उसका माइंड मास्टरमाइंड बन गया है। देखते हैं उसके इरादे क्या हैं। Okay, good night.
Good night mister Sinha. आखिर नैन्सी ने ऐसा किया क्यों? क्या उसे सचमुच पता नहीं चला कि उसे किसने किडनैप किया था, या फिर इसमें उसकी कोई चाल है? नैन्सी, तुम?
हाँ मैं। वो क्या है ना मल्लिका, तुमसे मिलने की इतनी बेचैनी हो रही थी ना कि मुझसे रहा ही नहीं गया।
अच्छा, क्यों? ऐसी क्या बात है?
मल्लिका, जिस मकसद के लिए तुमने मुझे किडनैप करके रखा था वो तो पूरा नहीं हो पाया।
मकसद? किडनैपिंग? तुम ये सब क्या बक रही हो नैन्सी?
ओहो, तो मिस मल्लिका मुझे ये समझाना चाह रही है कि तुमने मुझे किडनैप ही नहीं किया।
What do you mean by समझाना? तुमने खुद पुलिस को ये बताया है कि तुम्हें किडनैप नहीं किया गया था, फिर तुम मुझ पर इल्जाम कैसे लगा सकती हो?
मल्लिका, तुम्हें क्या लगता है कि जो बयान मैंने पुलिस को दिया वो क्या बदल नहीं सकता?
क्या कहना चाहती हो तुम नैन्सी?
देखो मल्लिका, सच्चाई तो तुम भी जानती हो और मैं भी।
अरे कैसी सच्चाई, जब मैंने कुछ किया ही नहीं तो?
चिल्लाओ मत मल्लिका, किडनैप तो मुझे किया ही गया था, और फिर अपनी बहन के प्यार को बचाने के लिए कुछ भी कर गुजरने को तैयार मल्लिका के सिवा ये और कर ही कौन सकता है।
देखो नैन्सी, तुम खामखा मुझ पर शक कर रही हो। मैंने तुम्हें किडनैप नहीं किया।
कोई बात नहीं, सच तो तुमसे पुलिस उगलवा ही लेगी, बस उसको तुम्हारा नाम बताने की देरी है। कोई बात नहीं।
Hello, police station? क्यों, क्या हुआ?
हाँ, मैंने ही किडनैप करवाया था।
Thank God, तुम्हारी मासूमियत का जामा तो हटा। क्यों मल्लिका, तुम्हें हैरानी तो बड़ी हो रही होगी ना कि मैंने पुलिस से झूठ क्यों बोला? वो इसलिए कि मैं तुमसे एक सौदा कर सकूं।
सौदा? नैन्सी, मैं तुम्हारे हाथ जोड़ती हूँ नैन्सी, मैं तुम्हारे पैर पकड़ती हूँ, प्लीज मेरी इतनी सी बात मान ले। उसके बाद तुम जो कहोगी मैं मानने को तैयार हूँ नैन्सी, प्लीज।
उसके होने वाले बच्चे के साथ नाइंसाफी होगी।
किसने कहा कि सुनील के कातिल को सजा नहीं मिली?
आप?
करीब आते ही अपने हुए पराए क्यों, चराग मेरी उम्मीदों के झिलमिलाए क्यों, जला जला के बुझाया है जिंदगी ने हमें, क्यों अपने हुए पराए।